यानी कि अब तो भैया सुप्रीम कोर्ट सीजेआई तो छोड़ दो, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी पूरी तरीके से पलटी मार चुका है। अरे भाई जो सीजेआई इस टाइम पर modi जी के साथ कर रहे हैं उसको कहते हैं हाथ धोकर पीछे पड़ना। एक के बाद एक के बाद एक करारे झटके मिलते चले जा रहे हैं। अगर इसी तरीके से रोज होती रहेगी modi सरकार तो कैसे करेंगे ये 400 पार। आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर कि आज क्या सामने आया निकल के। Stay on centre's fact check unit, Supreme Court puts hold on centre's notification on its fact check unit. कल के दिन पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी करा था और ये बोला था कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के द्वारा वो अब फैक्ट चेक करने का काम करेंगे, यानी कि देश की सरकार ही अब सारी खबरों का फैक्ट चेक करेगी। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी इंडिपेंडेंट न्यूज चलाएगा, सरकार को क्रिटिसाइज करेगा तो सरकार उसका फैक्ट चेक करके उस बंदे को उठा करके जेल में डाल देगी। अब इसको एक तरीके से कर्ब ऑन सोशल मीडिया या फिर जो फ्री प्रेस है उसको दबाने की कोशिश की तरीके से देखा जा रहा था और आज सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के ऊपर रोक लगा दी है। काफी करारा भैया, बुरी तरीके से पनौतियां लग रही हैं, क्या बोलूं इसके बारे में। खैर आगे बताना चाहता हूं आपको कि आखिरकार कब तक इसके ऊपर यहां पर स्टे लगाई गई है। Supreme Court stays the notification on fact check unit by union government, stay to operate till Bombay High Court finally decides the challenges to IT rules amendment 2023। Bombay High Court में IT rules amendment 2023 से रिलेटेड एक मैटर चल रहा है ऑलरेडी और सुप्रीम कोर्ट ने अब ये कहा है कि जब तक उसकी रूलिंग नहीं आ जाती तब तक इस नोटिफिकेशन के ऊपर पूरी तरीके से हम लोग रोक लगा रहे हैं, पूरी तरीके से ठुल्लू एवं पनौती। भाई अपने आप में कितनी बेवकूफी भरी ये बात है। सरकार ये कह रही है कि हम ही खुद फैक्ट चेकिंग करेंगे सारी चीजों की। ये ठीक वैसे ही है जैसे कि एलविश भाई औरों के ड्रग केस की यहां पर इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर दे। तमाचे यही खत्म नहीं होते। इसी के साथ एक और काफी करारा तमाचा पड़ा है सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर। Supreme Court criticises Tamil Nadu governor for not appointing Ponmudi as minister. CJI Chandrachud ने कहा है अटॉर्नी जनरल से कि what is your governor doing. Governor type के जो लोग हैं ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ही बंदे होते हैं, यानी कि इस टाइम पे जितने भी स्टेट्स के गवर्नर हैं वो बीजेपी के ही बंदे होंगे। अब बीजेपी के बंदे को सुप्रीम कोर्ट से फटकार पड़ रही है। वाह वाह modi जी, क्या डंका बज रहा है आपका। इसी के साथ करारे तमाचे यहीं पर बजने बंद नहीं होते। याद है आपको थोड़े दिन पहले एसबीआई को सीजेआई ने कहा था कि भाई सारी इंफॉर्मेशन जो है इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड वो 21 तारीख की शाम 5 बजे तक आपको सबमिट करनी है विद एन एफिडेविट की सारी इंफॉर्मेशन अब हमने सबमिट कर दी है। तो हुआ क्या है, एसबीआई ने भी सारी पोल पट्टी खोल करके रख दी है। अभी डेटा था इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड, एक जो यूनिक नंबर बताया जा रहा था उसको भी अब यहां पर दे दिया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इन्हीं सारे नंबर्स को निकाल करके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर डालेगी और उसके बाद भैया जो रायता फैलेगा, जो पनौतियां लगेंगी, पनौती प्रो मैक्स देखने में मजा आएगा बहुत। ने सारी जानकारी दे ही दी है तो भैया इसमें सबसे बड़े सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार एसबीआई किस लेवल के बड़े झूठे लोग हैं जो थोड़े दिन पहले तक ये कह रहे थे कि 30 जून तक का टाइम चाहिए सारी इंफॉर्मेशन देने के लिए, उन्होंने अब सारी इंफॉर्मेशन दे भी दी है चार पांच दिन के ही अंदर अंदर। इसको कहते हैं मुंह पर सफेद झूठ बोलना। ऐसा लगता है चीचा स्कूल ऑफ एक्टिंग और चीचा स्कूल ऑफ झूठोलॉजी से सीख कर आए थे। अब जब सारी जानकारी सामने आ चुकी है तो भैया बीजेपी वाले भी सामने आएंगे और संबित पात्रा जी यहां पर यह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये जो electoralbonds है इसमें हमारा तो कुछ नहीं है, यहां पर कांग्रेस के ऊपर सवाल खड़े होने चाहिए। अपनी स्क्रीन पर देखिए, कांग्रेस पार्टी के पास मात्र 9% सांसद हैं और उन्हें 1400 करोड़ से अधिक बॉन्ड मिले हैं। राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी को बताना चाहिए कि उन्होंने ये हफ्ता वसूली कहां से किया है। भाई हफ्ता वसूली का पहले मतलब समझ लो संबित चाचा। हफ्ता वसूली का मतलब यह होता है कि सीबीआई, इनकम टैक्स या फिर ईडी का इस्तेमाल करके आप किसी से electoralbonds ले रहे हो या फिर कोई किसी का काम कर रहे हो और एज ए किक बैक यहां पर मतलब समथिंग फॉर समथिंग कर रहे हो। वो चीज तभी हो सकती है जब कोई पार्टी सरकार में हो, कोई पार्टी विपक्ष में बैठकर ये सब काम नहीं कर सकती। संबित चाचा गोबर खाना बंद करिए प्लीज। अगर आपको लग रहा है कि यहां पर ही पनौतियां खत्म हो चुकी हैं तो ऐसा नहीं है। एक और पनौती आपको दिखाना चाहूंगा। थोड़े दिन पहले से modi जी का एक व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा था। पहले तो बीजेपी IT cell के फॉरवर्ड्स आते थे, फिर जब उनसे काम नहीं चला तो modi जी घुस गए सबके व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर और सबको बोलना शुरू कर दिया कि विकसित भारत, विकसित भारत। अब उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने यहां पर एक बड़ा एक्शन लिया। अपनी स्क्रीन पर देखो, no Viksit Bharat messages, Centre asked to stop sending Viksit Bharat messages on WhatsApp by Election Commission over model code of conduct. यानी कि अब तो भैया सुप्रीम कोर्ट सीजेआई तो छोड़ दो, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी पूरी तरीके से पलटी मार चुका है। मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने भी पूरी तरीके से चाय वाले चीचा से किनारा कर लिया। अब आखिरकार इलेक्शन में 400 पार कैसे होगा? जहां पर इतने सारे झटके पड़े हैं, वहीं दूसरी तरफ दिल्ली हाईकोर्ट से भी एक झटका पड़ा है अरविंद केजरीवाल को भी और साथ में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को भी। मतलब वहां पर भी पनौतियां लग रही हैं। आपको दिखाना चाहता हूं स्क्रीन के ऊपर, केजरीवाल को गिरफ्तारी से राहत नहीं मिलेगी। हाईकोर्ट ने यह कहा है कि इस वक्त अर्जी पर विचार नहीं करेंगे। अब ये न्यूज सामने आते ही गोदी मीडिया वालों को लगा कि चलो भाई फाइनली थोड़ी सी जान में जान, थोड़ी सी राहत आई। जो सुप्रीम कोर्ट से पनौतियां लग रही थी उसको साइडलाइन करके ये वाली न्यूज के ऊपर ट्वीट कर देते हैं बहुत कूल कूल बन के। तो सुशांत सिन्हा का आपको दिखाना चाहता हूं स्क्रीन के ऊपर, इसने भी उठा करके ट्वीट कर दिया। इसके अलावा रूबिका लियाकत ने भी ट्वीट कर दिया और बहुत सारे गोदी मीडिया के लोग इस पे हल्ला मचाने लगे कि देखो भैया अरविंद केजरीवाल को कोई राहत नहीं मिली है, तगड़ा झटका मिला है, ये मजे आ गए हैं, फलाना ढिमकाना। लेकिन इन लोगों ने यहां पर भी पूरी इंफॉर्मेशन नहीं दी क्योंकि यहां पर भी ईडी की भी पनौती लगी है। अपने स्क्रीन पर इसको देखो, हाईकोर्ट ने रिफ्यूज तो कर दिया अरविंद केजरीवाल को एक इंटरिम बेल देने के लिए, रिलीफ देने के लिए, लेकिन साथ में यह भी कहा है कि ईडी के पास अगर किसी तरीके की कोई सबूत है तो वो पहले हाई कोर्ट को आकर के दिखाए। और अगली यहां पर जो डेट है वो 22 अप्रैल की लगाई है, मतलब 22 अप्रैल तक ये ईडी वाला मैटर जो है पूरा ठंडे बक्से में जा चुका है। हालांकि इसके बाद फिर से मंडे को ईडी यहां पर एक नोटिस जरूर भेजेगा अरविंद केजरीवाल को। देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, show us the evidence you have against Arvind Kejriwal, Delhi High Court tells Enforcement Directorate. ये बढ़ना चाहूंगा और आपको दिखाना चाहूंगा कि आखिरकार कांग्रेस कितनी ज्यादा वर्थलेस है, कांग्रेस जो है किस तरीके से पहले इलेक्शन हार चुकी है।
आपकी स्क्रीन पर एक वीडियो इस टाइम पर चल रहा होगा, यहां पर कांग्रेस ये कह रही है कि उसके अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है। यहां पर सबसे बड़ा सवाल निकलकर ये खड़ा होता है कि अगर कांग्रेस इतनी बेकार, इतना घटिया परफॉर्म कर रही है, अगर कांग्रेस की हार पूरी तरीके से तय है, तो आखिरकार उनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज क्यों करा जा रहा है? अगर वो ऑलरेडी हारने वाले हैं तो ऐसे ही हारने दो ना।
A systematic, systematic effort is underway by the Prime Minister to cripple the Indian National Congress financially. Funds collected from the public are being frozen and money from our accounts is being taken away forcibly. However, even <clears throat> under these most challenging circumstances, we are doing our very best <clears throat> to maintain the effectiveness of our election campaign.
इन सारी खबरों को देखने के बाद और कुछ सामने आए ना आए, लेकिन ये चीज सामने जरूर आती है कि डेमोक्रेसी हमारे देश में जो है वो लगातार नीचे के पायदान पे गिरती चली जा रही है। हैप्पीनेस इंडेक्स मैंने आपको बताया था, डेमोक्रेसी के इंडेक्स में भी हम लोग काफी पीछे आते हैं, लेकिन अब टेंशन लेने की बात नहीं है क्योंकि modi जी यहां पर यह प्लान कर रहे हैं कि अपना ही एक डेमोक्रेसी इंडेक्स लॉन्च कर दिया जाए। जी हां, India plans its own democracy index after global rankings downgrade. लगातार डेमोक्रेसी इंडेक्स में हमारा नाम नीचे चलता आ रहा है और इसलिए modi जी ने सोचा कि क्यों ना इसका बेनिफिट उठाया जाए और अपना ही एक डेमोक्रेसी इंडेक्स बना लिया जाए। तो modi जी को ये लग रहा है कि भैया चुनाव से पहले एक और डेमोक्रेसी इंडेक्स ना आ जाए, इसलिए चुनाव से पहले अपना डेमोक्रेसी इंडेक्स निकाल करके और देश की जनता को बेवकूफ बना दूंगा कि देखो भैया हम ही हैं असली मदर ऑफ डेमोक्रेसी। देखने वाली बात यहां पर यह है कि वो पार्टी जो अपने मेन अपोनेंट के बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर रही है, क्या उसको आप कभी भी मदर ऑफ डेमोक्रेसी या फिर डेमोक्रेसी इंडेक्स में सबसे ऊपर डाल सकते हो? डेफिनेटली नहीं। लेकिन फिर भी modi जी जो है वो कोशिशें करना नहीं छोड़ेंगे क्योंकि भक्तों को डैश बनाना बहुत आसान है, लेकिन आपके और मेरे जैसे लोगों को नहीं। वैसे कांग्रेस के ऊपर इस एक्शन को देखकर ऐसा भी लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इनकी अपनी फंडिंग रुक गई है, इसलिए ये लोग कांग्रेस की फंडिंग को यहां पर रोकने का काम कर रहे हैं। खैर जो भी होगा आने वाले कुछ दिनों में उसकी सच्चाई भी सामने आ जाएगी, लेकिन तब तक के लिए एक और ट्रेंडिंग न्यूज आपको दिखाना चाहता हूं। सावरकर मोड में यहां पर आ चुके हैं बाबा रामदेव। कल बाबा रामदेव को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आपको पेश होना है, आचार्य बालकृष्ण को भी पेश होना है यहां पर अगली हियरिंग में। लेकिन आज सामने ये न्यूज आई है कि आचार्य बालकृष्ण ने माफी मांगी है सुप्रीम कोर्ट से। सावरकर मोड स्विच्ड ऑन।
एक भ्रामक विज्ञापन देने के मामले में पतंजलि आयुर्वेद के एमडी बालकृष्ण ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर कर बिना शर्त माफी मांगी है। एक संक्षिप्त हलफनामे में बालकृष्ण ने कोर्ट से कहा कि उन्हें कंपनी के अपमानजनक वाक्यों वाले विज्ञापन पर खेद है। आपको बता दें कि पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस का जवाब नहीं देने पर रामदेव और बालकृष्ण को 2 अप्रैल को अदालत में व्यक्तिगत रूप से पेश होने का निर्देश दिया था।
वैसे आपका क्या रिएक्शन है इन सारी खबरों के ऊपर, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी भड़ास पूरी तरीके से निकाल डालो, क्योंकि हमारा जो चैनल है वो पूरी तरीके से डेमोक्रेटिक है। अगर अगली अपडेट मिस ना करनी हो चुनाव के सीजन में तो Subscribe करके बेल आइकन दबा दो, जिससे कि सारी वीडियोस आप तक पहुंच पाए बिना किसी देरी के। मैं आपसे मुलाकात करूंगा इस चैनल के अगले वीडियो में।